हलो मैं यूटूब फैमिली अससलाम अलेकूं नमस्ते सस्रिकाल कैसे आप सब मुझे उम्मीद है कि आप सब खेड़ेत से होंगे मेरे दोस्तों मेरे साथियों मैं छमा चाहूंगा कि मैं पैच के रिलेटेड कोई भी इन्फुमेटिव वीडियो अभी नहीं डाल पा रहा हू हूँ एक्षली ऐसा है कि आप लोगों के दुआ के बदौलत एक बहुत ही बड़ी ब्रांश जो पलकाता में हो रहा है हमारा जो जन्वरी में इंशालला ओपनिंग होने वाला है जिसके कारण में काफी बीजी होने का कारण कोई भी वीडियो नहीं कर पा रहा हूं और आप आप तक कोई भी इंफुमेटिव वीडियो नहीं पहुंचा पा रहा हूं जिसके लिए मैं आप सभी सब्सक्राइबर से चमा चाहता हूं लेकिन आज कुछ ऐसी बात मेरे सामनी आया है जिसे मैंने बहुत ही मुश्किल से टाइम निकाल कर मैंने चाहा कि आप लोगों के ल मुझे खरीने या कोई भी ये से करी दें या किसे भी बंदेश करी ग Holiness इंया बहुत बड़ी दुरगटना हो चकता है बहुत बड़ा फ्रॉड हो सकता है कि कुछ ऐसा है कि हमारा क्लेट है जो Dr. Ali भाई का नाम है उनका हैतराबाद के रहने वाले मैंने बाल्त यहां से स्टेट इण हैर पैस लना था कॉरियर फे मैंने पैस पहले करना होता है उसके बाद यहां से कॉरियर लगता है तो उनों एंटर्डे के बाद में ज्यादा मंडे या टूजडे उनको पैच मिल जाना चाहिए तहीन में लगाया था पैच को क्यों की उन्हें ना मंडे मेला ना टूजडे मिला उन्होंने मुझे टूजडे को कॉल के तो मैंने कहा अली भाई आप एक दिन और एक वेट कर लिजिए ज वहां सब लेंगे दो आपको करने के बाद में कोरियर वाले कहतें कि वह और से अलीभाई का मेरे पास call आता है और वो बोलते मेरे को कि अलिवाय समीम भाइ मैंने डियर शेल की कंपनी है उस कस्टमर केर पर मैंने call किया तो कहा कि पैच आया हुँव है आपका एक-7-10 χंट में डिलिवर अगा जया है जैसे कि आज का फ्राइडे का दिन है तो आज का फ्राइडे का दिन में आपको एक दिर घंटे में डिलिवर हुजा जाया पैच ह हथरा भाइभाद में उनका call रखना था रखने के बाद में जैसा मेरे को अली भाय बताए उनका डेशल कस्टमर केर से बात होनी के बाद में अचानक सा तुरत भर में एक कॉल आता है उनके पास में अब उनसे कहा जाता है कि सर आपका जो है पार्सल आप तक के पहुंच जाएगा आपको अगर कोई डिटेल्स चाहि रहा हूं आपको आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे और प्ले स्टोर से जाकर के एक डाउनलोड करना है अब इस बात को समझनी के जुरुवत है कि डिएचेल कस्टमर केर से बात होनी के बाद में तुरत उनके पास एक कॉल आता है और कहता है क्या एक लिंक भीज रहा हूं ज अबी भी तो इस बात पे बहुत ज्यादा जोर देनी के जुरुवत है कि डिएचेल कस्टमर केर से बात होनी के बाद में तुरत भर में उनके पास एक कॉल आता है और कहता है कि एक लिंक सेयर कर रहा हूं उस पर आप क्लिक करो अगर वह बंदा गलती कर दिया होता लेकिन बंदा समझज़दार था अलीवबहां थे गुस्मत अच्छी ती उन्होंने कुछ ऐसा गलत नहीं किया उन्होंने इस सब बात बताया कि सबाएसिक दिया के अपने अपने प्रान उसे बचने के बहुत जरूरत है आप ऐसी लिंक पहीं एल या आपको कोई एगर बोले कि आप लिंक पहीं फिर फिर यह डौनलोड 328 पहुंकि कि हमारा कुछ जाता रहता है लगबग ओल ओवर इंडिया में जाता है तो मैं चाहता हूं कि हमारे जो भी विवस इस वीडियो को देख रहे हैं मैं चाहता हूं कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आप शेयर कर दें ताकि ऐसी कोई भी किसी के साथ भी ऐसी दुरघटना ना हो जाए जिनसे उनके कमाई ही पुझी जो जिन्दी की भरके हैं वन सिकेंड में ही लोग खाली करने हैं क्योंकि बहुत सारे हराम खुर लोग बैठे हुए ऐसे जिनका काम ही यह है और ऐसे लोगों मेरे को तो समझ में यह नहीं आता कि DHL कंपनी का पास में उसकी पूरी कॉल जाना उसके पास में यह क्या दरसाता है इसका मतलब कहीं ना कहीं तुरत कोई ना कोई सेर करता है एक दूस्टे से तो हम और आप किस तरीके से अंस्रक्षित अपने को मान सकते हैं तो मिने दोस्तों मेरे साथियों में चाहूंगा कि आप में से कोई भी बंदा अगर आपको सतर करहनी की जुरुवत है कोई भी पैज खरीदें या कोई ऐसी समान खरीदें और अगर कोई भी अगर आपको कॉल करके कहता है लिंक पे क्लिक करना या तो कोई आप्स डाउन्डोड करना तो हर गिरना करें थैंक्यू जाहिन